द रणवीर शो क्लिप्स में स्वागत है आपका। बस देखते रहो और सीखते रहो। जब भी मुझे एक फाइनेंस प्रोफेशनल से बात करने का मौका मिलता, मैं हमेशा ये सवाल पूछता हूँ कि लैंडस्केप के बारे में बताओ, क्योंकि अगेन आई फील कि आप लोगों के पास एक्सरे होता है। uh, ये मैं आपको शार्क टैंक रिलेटेड सवाल नहीं पूछ रहा, जनरली भी पूछ रहा हूँ कि मैम एग्जैक्टली भारत में अब क्या हो रहा है, आने वाले पाँच सालों में क्या होगा, रियलिस्टिकली कौन से इंडस्ट्रीज ग्रो कर रहे हैं, एज एन इन्वेस्टर आपका इंटरेस्ट कहाँ है, etcetera etcetera. You can start at ABCs and take it to wherever you want.
I think आपको देखना पड़ेगा कि भारत आज एक बहुत यूनिक पॉइंट पे है, शायद यहाँ चाइना पंद्रह साल पहले था, क्योंकि भारत में तीन चीज़ें बहुत काम कर रही हैं। सबसे पहले तो आप जैसे लोग, हमारी युवा पॉपुलेशन, जिसको हम डेमोग्राफिक डिविडेंड कहते हैं, when lot of your population is young, काम करने वाली है,
Young. Young मतलब क्या, under thirty five?
under 35, working, productive. Essentially when your working productive population is larger than your children and old people, that is demographic dividend. And China का पीक डेमोग्राफिक डिविडेंड था, आज हमारी मीडियन एज India में 28 साल के करीब है। सो डेमोग्राफिक डिविडेंड आपके फेवर में है। इसका मतलब ये है कि यंग भारतीय काम करेंगे, कंज्यूम करेंगे, ये सब करेंगे। और हमारा जो आज हमारी India में थोड़ा सा टेक्निकल पर कैपिटा इनकम कुछ पच्चीस सौ डॉलर है, सत्ताईस सौ, वो डबल ढाई हज़ार डॉलर के अराउंड, ठीक है।
मतलब हर हर घर में कितनी कमाई हो रही है? जी।
अब उसे calculate about two lakh rupees year, वो डबल हो जाएगी over the next few years. और ये ढाई हज़ार डॉलर बड़ी एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है, क्योंकि इसमें इंसान की किसी भी देश में रोटी कपड़ा मकान, जिसको हम बेसिक नीड्स कहते हैं, वो ख़त्म हो जाती हैं, तो फिर वो और आगे की चीज़ें करता है, which is why you are also seeing this boom in consumption in India.
जी। Consumption मतलब क्या?
आप देख लीजिए, बुल्गारी वाले बारह लाख का ब्रेसलेट आप जैसे लड़कों के लिए लॉन्च कर रहे हैं, प्रीमियम कार्स लॉन्च हो रही हैं, प्रीमियम बाइक्स लॉन्च हो रहे हैं, प्रीमियम फ्लैट्स लॉन्च हो रहे हैं, and people are consuming and consuming.
मतलब टशन वाले खर्चे।
Ten percent of this country India एक अमीर देश है।
हम्म।
ट्वेल्व करोड़ इंडियंस मेरा मानना है रिच इंडियंस हैं, और ट्वेल्व करोड़ की संख्या पिछले छः सात साल, अगले छः सात साल में डबल हो जाएगी।
जी।
तो ये आपका पहला ट्रेंड है। दूसरा एक भारतीय मैजिक है entrepreneur का। Now entrepreneurship could be small companies on Shark Tank और बड़ी बड़ी लिस्टेड कंपनीज। हर आदमी या औरत से बात करो तो वो अपने business के बारे में बुलिश है, कैपेसिटी एक्सपेंड कर रहा है, अपना धंधा एक्सपेंड करना चाहता है और बड़ा सोच रहा है। जो बिजनेसमैन पहले चाइना से इंपोर्ट करता था वो कह रहा है कि चलो अब मैं असेंबली India में करूँगा, पाँच साल बाद मैं सब कुछ India में करूँगा।
जी।
जो टीयर थ्री में लड़का पहले सोचता था या लड़की के मैं रेलवे की नौकरी के लिए क्लर्क की पोजीशन के लिए अप्लाई करूँगी, वो सोचती है मैं अब स्टार्टअप कर लूँगी।
वही कर लूँगी। तो एक entrepreneurship का जो India has always been about entrepreneurs को हिंदुस्तानी फंडामेंटली जुगाड़ू धंधे करने वाला वो तो है। And third what is happening is कि इस सारे इकोसिस्टम को एक पॉलिसी की और सरकार की बहुत सपोर्ट मिल रही है। तो जो कंपनीज चाहती हैं हमारी, वो सरकार उन्हें दे रही है पॉलिसी के दौरान, और एक स्टेबिलिटी का बहुत माहौल आ रहा है। तो आई थिंक ये तीनों चीज़ें हिंदुस्तान को, अरे अगले दस साल हम सबके लिए बहुत कमाल के होने वाले हैं। हम शायद जो भी हम टारगेट्स बजट सेट करते हैं ना, हम गलत होंगे क्योंकि हम अंडर एस्टिमेट करेंगे। एंड ये मेरा मानना है India के बारे में। आपने सेक्टर्स की बात की, आई एक्चुअली थिंक India एक बहुत यूनिक कंट्री है। अगर आपको, अगर आप कुछ कंट्रीज़ को देखें तो उनकी इकोनॉमी एक ही कमोडिटी पे होती है या टूरिज्म पे होती है, X Y Z. India is not a single sector country. अगर आप एक फाइनेंशियल सर्विसेज वाले से पूछेंगे what sector are you most excited about, वो आपको फाइनेंशियल सर्विसेज बताएगा। लेकिन मैं आपको हेल्थ केयर की भी बहुत अच्छी स्टोरी बता सकती हूँ और टेक की भी और मैन्युफैक्चरिंग की भी। तो India is such a big market कि अगर आप कोई भी कस्टमर ओरिएंटेड प्रॉब्लम सॉल्व कर लें जो which matters to enough customers, आप पैसे बना सकते हैं।
एज अ फाइनेंस प्रोफेशनल आप पॉलिसी स्टडी करते हो?
जी हम बिल्कुल करते हैं, हम स्टडी, हम बहुत <laughs> ऐसा कुछ नहीं है मुझे लगता है एज अ फाइनेंस प्रोफेशनल जो आप स्टडी नहीं करते।
इस इसका क्या मतलब है? ऐसा कुछ नहीं है, मतलब आपको ये जानना होता है कि दुनिया में क्या हो रहा है।
आप जानना चाहते हो दुनिया में क्या हो रहा है, आ, बाकी देशों में क्या हो रहा है, आप जानना चाहते हो सेक्टर्स और अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ में क्या हो रहा है, आप जानना चाहते हो कंज्यूमर कैसे सोचते हैं, क्योंकि कोई business आइसोलेशन में रह-, रहता, आ, वो कंज्यूमर्स को देखता है। आप जानना चाहते हो business मॉडल्स कैसे चेंज कर रहे हैं। आ, तो एज अ फाइनेंस पर्सन आप हर चीज़ ही स्टडी करते हैं, आपका काम ही पढ़ना है।
ओके, और आपको सबसे एक्साइटिंग यही लग रहा है कि India बेसिकली अमीर हो रहा है तो कंजम्पशन बढ़ेगी।
मुझे लग रहा है हिंदुस्तान सर्टनली कंज्यूम कर रहा है तो वहाँ अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी। हिंदुस्तान मैन्युफैक्चर कर रहा है। एक टाइम पे सदियों पहले, सदियों पहले sixteen hundreds before the British came, India used to be twenty five percent of the world's manufacturing. Back in nineteen eighties you could not buy hair dryer here made in India.
हम्म हम्म
I think India में एक मैन्युफैक्चरिंग मूवमेंट चेंज हो रहा है। पहले हम एक सिंगल सेक्टर इकोनॉमी होते थे विच इज सर्विसेज, और single theme economy which is services, IT services, health care services, services में मास्टरी थी।
जी जी
India produced engineers to the world. अब इकोनॉमी एक लेग की तरह दो लेग्स पे चल रही है जो सर्विसेज हैं, और अब एक मैन्युफैक्चरिंग में भी वो आएगा। तो India is consuming, India is manufacturing.
Okay, ये ये टॉपिक शो पर डिस्कस हुआ है मैन्युफैक्चरिंग को लेकर, पर किसी ने भी घुसकर समझाया नहीं है। तो मेरी थियरी ये है कि बहुत सारे फर्स्ट टाइम एंटरप्रेन्योर्स जिन्होंने सर्विस ओरिएंटेड business स्टार्ट किए, डिजिटल business स्टार्ट किए, आई फील कि उनका फ़र्ज़ है अब कि एक दूसरा business स्टार्ट करे इस पहले business जर्नी के बाद, जहाँ उस पहले business जर्नी के स्किल्स उठाकर मैन्युफैक्चरिंग ओरिएंटेड business स्टार्ट करें। इसके लिए बहुत लोगों के लिए रोड ब्लॉक सिर्फ फाइनेंसेस है, पर फाइनेंसेस आप जैसे इंस्टीट्यूशन से
I don't think finance capital किसी भी इंडस्ट्री के लिए India में रोड ब्लॉक है।
मतलब
बीस साल पहले होता था, लेकिन अब कैपिटल रोड ब्लॉक नहीं है। अब
कहाँ से जनरेट होगा कैपिटल?
डेट कैपिटल से जनरेट होगा, इक्विटी से जनरेट होगा। अगर आपके पास एक अच्छा मैन्युफैक्चरिंग आइडिया है and you want to start up, आपको फंडिंग मिल सकती है। आपको डेट फंडिंग भी मिल सकती है, आपको इक्विटी फंडिंग भी मिल सकती है।
तो जो इंस्टीट्यूशंस आपको डेट फंडिंग और इंस्टीट्यूशनल फंडिंग देते हैं वो क्या ढूंढ रहे हैं आप में, आइडिया और execution capability?
So equity funding is the same. Equity funding people want to see आपका आइडिया क्या है, आपका मार्केट क्या है, आपकी टारगेट यूनिट Economics क्या है, जो आजकल entrepreneurship का में काफ़ी फॉरगॉटन टॉपिक है, और आपकी एग्जीक्यूट करने की कैपेबिलिटी क्या है। लेंडर्स देखते हैं if someone is lending to you, lending होती है जब आपका थोड़ा प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट, आपका business थोड़ा एस्टेब्लिश हो जाए। लेंडर सोचता है मुझे अपने पैसे कैसे वापस मिलेंगे, इक्विटी वाला सोचता है मुझे रिटर्न कैसे मिलेगा, लेंडर सोचता है मुझे पैसे कैसे वापस मिलेंगे।
यूनिट Economics क्या होता है?
यूनिट Economics ये होता है कि अगर आप सौ रुपये का सामान बेच रहे हो तो आप उसमें कमाते क्या हो। एंड हमने देखा है कि तो और बहुत सारी कॉस्ट एसोसिएटेड होती हैं। जैसे अगर आप ये मग बना रहे हो, सौ रुपये का मग आप इसको बेच रहे हो, इसको बनाने की एक आपकी कॉस्ट लगती है दस रुपये बीस रुपये, वो बेसिक कॉस्ट होती है। उसके बाद इसको लॉजिस्टिक्स और पैकिंग की आपकी एक कॉस्ट लगती है। उसके बाद अगर आप इस किसी साइट पे बेच रहे हो, अमेज़न पे बेच रहे हो, उसकी कोई लिस्टिंग फ़ी लगती है, डिस्ट्रीब्यूटर को कुछ दे रहे हो उसकी फ़ी लगती है, फिर आपके कॉर्पोरेट ओवरहेड्स लगते हैं। फाइनली ये सारा चिट्ठा हो जाता है तो आपका कुछ प्रॉफिट बनता है, बनना चाहिए।
हम्म।
तो वी लाइक टू सी कि business की आज चाहे लोग प्रॉफिट ना बना रहे हो, that is okay, not every company is built to be profitable from day one, in fact most are not. लेकिन आपकी एक बेसिक प्रॉफिटेबिलिटी की दिशा तो है। आप सौ रुपये का सामान अगर एक सौ बीस रुपये का बेच रहे हो, थोड़ा मुश्किल हो जाता है ना।
हम्म और अगर आपने बहुत सारे कप बनाए तो यूनिट Economics बेनिफिट हो सकता है।
हाँ, एंड एज एज आप स्केल करते हो आपकी यूनिट Economics बेटर हो जाती हैं और आपके ओवरहेड्स कम हो जाते हैं क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट उतनी होती है, तो आप फाइनली जाके पैसे बनाते हो। But
तो ये एक मैथमेटिकल गाइडलाइन है, पर मैं आपसे उस आइडिएशन गाइडलाइन के बारे में भी पूछना चाहूँगा कि वही मैन्युफैक्चरिंग ओरिएंटेड entrepreneurs आइडियाज़ कहाँ से निकालेंगे?
So there are lots of places to manufacture. My God, there are so many. I mean, lot of the things today, if you look at आज बहुत सारे जो businesses हैं, We are still doing import from some part of the world. So in beauty, you will import from Germany. Why not manufacture in India? Um, because manufacturing से क्या होता है, आपका एक जिसको हम मोट वर्ड कहते हैं, advantage, right to win, manufacturing से आपका मोट बनता है। दूसरा, मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छा है, वो manufacturing creates jobs.
हम्म।
Services oriented businesses एक लिमिटेड सेट ऑफ नौकरियाँ प्रोड्यूस कर सकते हैं, और हिंदुस्तान की बड़ी नीड है नौकरियाँ। ये जो मैंने यंग पॉपुलेशन की बात की, अगर इनको आप नौकरियाँ नहीं दोगे तो इनका होगा क्या?
हम्म। आ, पर फिर भी एक सीटीए के पर्सपेक्टिव से कॉल टू एक्शन, अगर एक 22 साल का स्टूडेंट है तो उन्हें इस जर्नी की शुरुआत कहाँ से करनी चाहिए? अगर मैन्युफैक्चरिंग entrepreneur बनना है लाइफ में, फेयर टू से कि एक दूसरे मैन्युफैक्चरिंग entrepreneur के साथ थोड़ा काम करना चाहिए पहले।
मैन्युफैक्चरिंग की बेसिक सीख होनी चाहिए, बट एक आइडिया होना चाहिए। I think you need a product and an idea that you want to manufacture. एक आई थिंक किसी भी business की शुरुआत कहाँ से होती है? किसी कस्टमर की प्रॉब्लम से। अब एक ऐसा, and I have seen Indians की एक बहुत एबिलिटी है कि अगर ये मग बाहर विदेश में दो सौ डॉलर का बन रहा है तो हम इसको सौ रुपये में बनाने का तरीका बना लेंगे हमारे हिंदुस्तानी कंज्यूमर का।
हम्म। जैसे कि आंटियाँ कहते हैं कि घर पे मैं और ज़्यादा अच्छा बना सकती हूँ।
मेरी मम्मी कहती है ना, दाल मखनी तो मैं घर पे बेटर बनाती हूँ।
<laughs>
You take Chandrayaan, you see कि हमारा स्पेस मिशन भी हमने कितने सस्ते में किया compare to global counterparts.
जी।
That is also a success of manufacturing finally. तो और India में मैं मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्रेन्योर्स को कहना चाहती हूँ, आपको एक बहुत एडवांटेज है आज। आप सस्ते में इसलिए मैन्युफैक्चर कर सकते हैं क्योंकि India में कॉस्ट ऑफ लेबर बहुत कम है।
हम्म।
एक टाइम पे चाइना में थी, आज हिंदुस्तान में कॉस्ट ऑफ लेबर बहुत कम है।
मैं वहीं पॉपुलेशन बहुत बड़ी है, पॉपुलेशन का फ़ायदा उठा सकता हूँ।
हाँ, पॉपुलेशन का फ़ायदा और लेबर कॉस्ट का आज बीस साल बाद नहीं रहेगा, लेबर कॉस्ट बहुत कम है।
ओके।
तो अगर आप मैन्युफैक्चरिंग business शुरू करना चाहते हैं तो एक सेगमेंट ढूंढिए, एक प्रॉब्लम ढूंढिए, लोग हायर करिए और काम पर लगिए।
मेरे थर्ड ईयर ऑफ इंजीनियरिंग में मैंने अर्नस्ट एंड यंग में इंटर्नशिप करी थी। फाइनेंस के बारे में हल्के से मैंने सीखा था। वहाँ इंटर्नशिप करके मैंने ये जाना कि आप लोगों के पास टूल्स होते हैं जिसकी वजह से आपको एक्चुअल लाइव डेटा मिल जाता है about in different industries.
Correct.
तो ऐसे कुछ टूल्स आप रेकमेंड कर सकते हो जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, या एज अ फाइनेंस प्रोफेशनल जब आप रिसर्च कर रहे हो, आर एन डी कर रहे हो किसी सेक्टर को लेकर।
हाँ, सो जो जनरली जो टूल्स फाइनेंस प्रोफेशनल्स यूज़ करते हैं वो आम इंसान को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज फाइनेंस प्रोफेशनल्स का क्या है, हम लोगों के पास पैसा है जो हमें रोज़ मैनेज करना है, हम कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं, उनके प्राइस रोज़ मूव होते हैं, हमारे पास और लोगों का पैसा है, तो हमें चीज़ें बहुत डे टू डे बेसिस पे ट्रैक करने की ज़रूरत है।
ओके।
आपको अगर आप एक business शुरू करना है, आपको वो सब करने की ज़रूरत नहीं है, आपको एक इंडस्ट्री की पूरी अच्छे से जानकारी होनी चाहिए।
हम्म।
एंड मेरा ये मानना है कि अगर आपको कोई भी इंडस्ट्री सीखनी है तो आप ग्राउंड पे जाके काम करो, प्लांट विजिट करो, कस्टमर से जाके बात करो। I can't talk about this yet, but business in Shark Tank that really impressed me, क्योंकि वो बंदा ट्रेड में जाके दुकानों में घुस के जाके काम कर रहा था, उससे उसे समझ आया कि यहाँ लोगों की नीड क्या है।
हम्म। ये, ये मैं आपसे पूछा था जो आपने कहा कि ये एक बहुत एक्शन, ये बहुत प्रैक्टिकल एक्शनेबल है कि एक्चुअली जाओ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में और बात करो लोगों से।
हाँ, सो यू कैन रीड रिपोर्ट्स. आप एक रिपोर्ट कर पढ़ सकते हो कि India में लगेज का इतना बड़ा मार्केट, चलो आपको आइडिया हो जाएगा। आप एक और रिपोर्ट पढ़ो कि ब्यूटी का इतना बड़ा मार्केट है, फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स का, म्यूचुअल फंड का इतना बड़ा, ये सारा आपको रिपोर्ट्स में मिल जाएगा। This is very easy to get, ये तो रिपोर्ट्स हर जगह घूमती रहती है। लेकिन उसमें आपको क्या करना है फिर आप जाके देखोगे। जैसे अगर आपको आमतौर से साड़ी मैन्युफैक्चरिंग का business करना है, क्योंकि मैं शौकीन हूँ उससे, तो आप साड़ी के कंज्यूमर से बात करो कि ऐसी क्या नीड है साड़ी पहनने वाली लड़कियों की, लेडीज़ की, जो अभी तक मेट नहीं है, जिसमें आप कुछ काम कर पाओगे। फिर आप ट्रेड में जाके बात करो, जो दुकानें हैं, जो साड़ियाँ बेचती हैं, जो रिटेलर्स हैं, वो कहाँ से खरीदती हैं साड़ियाँ, किन मैन्युफैक्चरर्स से खरीदती हैं, उनकी कोई दिक्कत है जो आप सॉल्व कर पाओगे।
हम्म।
Can you do something better, can you do something cheaper, can you do something faster.
यहाँ मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि जब मैं, अ, जस्ट ग्रेजुएट हुआ था एट एज 22, मैं business एज अ करियर से डरता था क्योंकि हमेशा ये लगता था कि मेरे में वो कैपेबिलिटी नहीं है, काबिलियत नहीं है एक business खड़े करने की। पर सबसे बड़ा लेसन ये था कि जो आपने कहा कि एक मेंटल ब्लूप्रिंट होना चाहिए, एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल होना चाहिए जो आपको यूजुअली कोई मेंटर दे देगा। उसके बाद पूरी गेम आपकी है कि आपने कितनी ज़्यादा एग्जीक्यूशन करी।
And business is 90% execution.
हम्म, आइडियाज तगड़े होते हैं बहुत लोगों के।
You know, God, every day you will meet one uncle who has an idea. I mean, ideas की, ओ, मैं तो ये कर लूँगा, मैं तो वो कर लूँगा, करता कोई कुछ है नहीं, राइट?
हम्म। <laughs> हम्म।
सो बिकॉज एग्जीक्यूशन बहुत मुश्किल है, आइडिया देना ना और ऐसे बातें करना बहुत आसान है, जाके घूमना और लोगों से मिलना और साड़ियों की दुकानों में घूमना वो बहुत मुश्किल काम है, और वो बहुत कम लोग कर पाते हैं और सस्टेनेबली कम प-, कर पाते हैं।
हम्म। हम्म।
और business में मुनाफा कमाने के लिए तो टाइम लगता है, टाइम तक कर पाते हैं। एग्जीक्यूशन क्या है? एग्जीक्यूशन इज चप्पल घिसो day in day out, day in day out, और एग्जीक्यूशन बहुत बोरिंग चीज़ है, इसलिए बहुत कम लोग कर पाते हैं। स्ट्रेटेजी और आइडियाज़ के बारे में बात कर, आप एक डिनर पार्टी होस्ट करो और 10 अंकलों को लाओ, 10 आपको business आइडिया वहीं मिल जाएंगे, एक इम्प्लीमेंट नहीं होगा उनमें से।
हम्म। Okay, bottom line is manufacturing अगर अपना सकते हो अपने business के लिए एज एन आइडिया अपनाओ, but then chase it through great execution.
Chase it through great execution.
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।